Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 19 November 2021। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा first article autism spectrum disorder के बारे में है। इंडियन रिसर्चर्स ने अभी हाल ही में एक कंपाउंड डेवलप किया है, नाम दिया है सिक्स बायो। क्या करेगा ये कंपाउंड? ये कंपाउंड ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर इसके ट्रीटमेंट का एक बेटर मेथड प्रोवाइड करेगा। ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के साथ एसोसिएट होती है इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, आप इसे ASDID बोल सकते हैं। अब भला ये ऑटिज्म क्या होता है? जब एक बच्चा जन्म लेता है तो समय के साथ उसका मेंटल और फिजिकल डेवलपमेंट होता है। अब भला इसमें क्या बुराई है? होना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन क्या सबका होता है? नहीं। 160 में से पूरी दुनिया में एक बच्चा ऐसा होता है जिसका मेंटल डेवलपमेंट उतना अच्छा नहीं हो पाता जितना होना चाहिए, और तब स्थिति पैदा होती है ऑटिज्म की। ऑटिज्म एक कंडीशन है, एक स्थिति है जिसमें जो ब्रेन है वो पूरी तरीके से बढ़िया तरीके से डेवलप नहीं हो पाता। प्रभाव क्या पड़ता है कि एक व्यक्ति के चीजों को देखने का नजरिया प्रभावित होता है, वो बाकी लोगों से सोशलाइज नहीं हो पाता, मतलब आसानी से जुड़ नहीं पाता, उसे लोगों से इंटरैक्ट करने में या कम्युनिकेट करने में प्रॉब्लम होती है। ऑटिज्म में को अकरिंग कंडीशंस क्रिएट हो जाती हैं। को अकरिंग कंडीशंस का मतलब यह है कि एक ऐसी स्थिति जो वो बार बार दोहराता है, जैसे कि एपिलेप्सी, मिर्गी का आना, डिप्रेशन, बार बार परेशान हो जाना, एंग्जाइटी, अटेंशन डेफिसिट, किसी भी चीज पर ध्यान ना दे पाना, और हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, किसी भी बात पर बहुत ज्यादा उत्तेजित हो जाना या हाइपर एक्टिव हो जाना। यह प्रॉब्लम होती है जब कोई बच्चा ऑटिज्म का शिकार होता है। कॉज क्या हो सकते हैं? कॉज दोनों ही हो सकते हैं, इन्वायरमेंटल कॉज भी हो सकता है, जेनेटिक फैक्टर्स भी कारण बन सकते हैं ऑटिज्म का। सिम्टम्स क्या होते हैं? क्या हमें पता चल पाता है कब की कोई व्यक्ति, कोई बच्चा ऑटिज्म की चपेट में है या नहीं है? यूजुअली एक साल की उम्र के भीतर ही अंदाजा लग जाता है कि बच्चा ऑटिज्म का शिकार है। कई बार समझ पाना मुश्किल होता है, लेकिन 2 से 3 साल तक के बच्चे में ये क्लियर हो जाता है कि हाँ, ये ऑटिज्म की समस्या से ग्रसित है। दुनिया भर में 160 में एक बच्चा ASD का शिकार हो ही जाता है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। क्या ट्रीटमेंट का कोई मैकेनिज्म है? देखिए, एज सच कोई दवा नहीं है जो ऑटिज्म को ट्रीट कर सकती हो। इसमें मेजरली जो सिम्टम्स होते हैं हम उन्हें ही ट्रीट करते हैं। जैसे कि अगर मिर्गी आ रही है तो हम उसको ट्रीट करने की कोशिश करते हैं। अगर नींद नहीं आ पा रही है, स्लीपिंग इश्यूज हैं, तो उसे एड्रेस करते हैं। सारे सिम्टम्स तो ट्रीट कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता। सिक्स बायो कंपाउंड ये क्या करेगा? इसके अंदर पोटेंशियल है कि एक व्यक्ति की डेली एक्टिविटी जो ASD की वजह से प्रभावित होती है वो उसमें सुधार कर सकता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि 2016 में right of persons with disability act में बदलाव किया गया। पहले इसमें केवल 7 प्रकार की डिसेबिलिटी ही थी, जिसे बढ़ाकर 21 प्रकार की डिसेबिलिटी की गई।
जब ये एडिशन हुआ तो उसमें ऑटिज्म को भी ऐड किया गया, यानी कि एएसडी, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, अब पर्सन्स विद डिसेबिलिटी एक्ट 2016 का पार्ट है। इसे इसके पहले तक लार्जली इग्नोर किया जाता था और डिसेबिलिटी में काउंट नहीं किया जाता था। इसीलिए डिसेबिलिटी के कारण जो सरकार रियायतें देती है, सुविधाएं देती है, वो ऐसे लोगों को नहीं मिल पाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है, तो आप ये भी जानते रहिए। हमारा next article Indian Ocean naval symposium के बारे में है। इसका सेवेंथ एडिशन अभी हाल ही में फ्रांस की नेवी के द्वारा होस्ट किया गया। आयंस, आप इसे शॉर्ट में बोल सकते हैं। ये एक वॉलेंट्री और इंक्लूसिव इनिशिएटिव है। वॉलेंट्री मतलब सभी देश अपनी स्वेच्छा से शामिल होते हैं, कोई जबरदस्ती नहीं है। यहां पर इंडियन ओशन रीजन के जो लिटोरल स्टेट्स हैं, लिटोरल स्टेट्स का मतलब यह है कि कोई भी ऐसा देश जिसकी सीमा इंडियन ओशन रीजन से लगती है, ये सभी एक साथ मिलकर बैठते हैं, कैसे इस पूरे रीजन में सिक्योरिटी को एनहेंस किया जाए और कोऑपरेट किया जाए, इस पर बातचीत की जाती है। ये एक बाइनियल फोरम है, यानी कि दो साल में एक बार मिलते हैं ये लोग। शुरुआत इसे इसकी की गई थी 2008 में, एंड ऑब्वियसली इसे शुरू किया गया था इंडियन नेवी के द्वारा। इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं? यहां पर आप जो भी देश देख रहे हैं वो इसका हिस्सा है किसी न किसी रूप में। अब देखिए, ये है इंडियन ओशन का रीजन, इसके आसपास के जो भी देश हैं वो ऑब्वियसली इसका हिस्सा होंगे, इसमें कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये जो आपको स्काई कलर दिख रहा है ये ऐसे देश हैं जिन्हें ऑब्जर्वर स्टेटस दिया गया है, लेकिन आपको यहां पर दिख रहा होगा कि यूके और यहां पर एक कंट्री आपको और दिख रही है, दैट इज फ्रांस, ये भी इसका हिस्सा है आयंस का, जबकि ये तो यूरोप में है। ये कैसे हैं, मतलब इन्हें आयंस का हिस्सा क्यों बनाया गया, जबकि देखकर लग रहा है कि ये लिटोरल स्टेट नहीं है, ये तो बहुत दूर है इंडियन ओशन से, फिर भी ये इसका हिस्सा क्यों है? इसका जवाब अभी आपको मिल जाएगा। देखिए, इसकी चेयरमैनशिप जब शुरू हुआ था ये 2008 में तो इंडिया के पास थी, दो साल के लिए, 8 से 10, यूएई 10 से 12, साउथ अफ्रीका 12 से 14, ऑस्ट्रेलिया 14 से 16, बांग्लादेश 2016 से 18, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान 18 से 21, कोविड की वजह से ये एक्सटेंड हुआ। फ्रांस ने चेयरमैनशिप अज्यूम की है 21 से आने वाले दो सालों के लिए। आयंस में टोटल 24 देश हैं और 8 देशों को ऑब्जर्वर स्टेटस भी दिया गया है। अब यहां पर साउथ एशियन लिटोरल कंट्रीज में आते हैं बांग्लादेश, इंडिया, मालदीव, पाकिस्तान, सिसिली, श्रीलंका और यूनाइटेड किंगडम। क्यों? क्योंकि इंडियन ओशन में जो उनकी ओवरसीज टेरिटरी है उसकी वजह से वो भी इसका हिस्सा बन जाते हैं। वेस्ट एशिया की कंट्रीज में ईरान, ओमान, सऊदी अरेबिया और यूएई आते हैं। ईस्ट अफ्रीकन कंट्रीज में फ्रांस आ जाता है। फ्रांस हमने मैप में देखा था, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो रीयूनियन आइलैंड है वो फ्रांस का ही है, तो फ्रांस भी इसका हिस्सा बन जाता है। Further Kenya, Mauritius, Mozambique, South Africa और तंजानिया भी है।
साउथ ईस्ट एशियन और ऑस्ट्रेलियन लिटोरल कंट्रीज में Australia, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thai, Thailand और तिमोर लेस्ते भी है, तिमोर लेस्ते। ऑब्जर्वर नेशंस में China, Germany, Italy, Japan, Madagascar, Netherlands, Russia और स्पेन है। तो आपने देशों के नाम देख लिए, सारे तो ऑब्वियसली याद नहीं रहेंगे, एक बार निगाह के सामने से गुजरा हो ये जरूरी है। इस पर देखिए प्रश्न आया था 2017 के प्रीलिम्स में, दो स्टेटमेंट थे। पहला तो यही था कि आयंस की शुरुआत 2015 में इंडिया की नेवी के द्वारा की गई थी, और दूसरा यह है कि आयंस एक वॉलेंट्री इनिशिएटिव है जो मैरीटाइम कोऑपरेशन को बढ़ाने की बात करता है इंडियन ओशन रीजन के लिटोरल स्टेट्स में। तो पहला वाला तो देख के गलत लग रहा है, आपको पता है ये 2008 में शुरू हुआ था, तो ये तो गलत हो गया, ये वाला सही है। तो आंसर क्या निकलेगा? B, two only, that is the answer. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के बारे में है। नाम में ही सब क्लियर है, गांवों में सड़क बनाना। Cabinet committee of economic affairs ने अभी इसके टाइम ड्यूरेशन को एक्सटेंड कर दिया है, सितंबर 2022 तक ये कंटिन्यूड रहेगा और नॉर्मली फेज वन और फेज टू जो भी चल रहा है वो कंटिन्यूड रहेगा। Left wing extremism affected areas में जहां पे नक्सल्स की प्रॉब्लम है, मॉइस्ट की प्रॉब्लम है, वहां पर ये मार्च 2023 तक चलता रहेगा। क्यों? क्योंकि वहां पर डेवलपमेंट ज्यादा जरूरी होता है ताकि इन प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया जा सके। इसे लॉन्च किया गया था सन 2000 में ही। उद्देश्य यही था कि गांवों में सड़कें नहीं हुआ करती थी। मुझे आज भी याद है, बहुत पहले मेरे गांव में एक कच्ची मिट्टी की सड़क होती थी, बारिश में वो खराब हो जाती थी और एक बार अगर उस पर से ट्रैक्टर गुजर गया तो उसके बाद तो पैदल चलना भी बेहाल होता था। बाद में वहां पर एक पक्की सड़क बन गई, उसे भी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत ही बनाया गया। तो गांवों में जो सड़कें ना होने की वजह से कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आती थी, उसे ही रिजॉल्व किया गया प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से। इसमें ऑल वेदर सिंगल रोड बनाने का मसौदा तैयार किया गया था किसी भी ऐसे रीजन में जहां पर प्लेन एरियाज में 500 से ज्यादा पॉपुलेशन हो, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में 250 से ज्यादा या फिर जो हिमालयन स्टेट्स हैं वहां पर भी 250 से ज्यादा लोग रह रहे हों। ये कैलकुलेशन 2001 के सेंसस के बेसिस पे किया जाता रहा। फंडिंग के लिए जो नॉर्थ ईस्टर्न या हिमालयन स्टेट्स हैं वहां पे तो 90% पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट ही दे देती है, उन राज्यों को केवल 10% लगाना होता है। बाकी के स्टेट्स में सेंट्रल गवर्नमेंट 60% देती है और राज्यों को 40% खर्च करना होता है। फीचर्स क्या हैं? नई और ग्रीन टेक का इस्तेमाल किया जाता है, लोकली अवेलेबल मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है ताकि रोड सस्ती बने और मटेरियल आसानी से पहुंच जाए। Three tier quality assurance mechanism भी ऑप्ट किया गया है ताकि रोड अच्छी बने। इसका फेज टू देखिए, फेज वन तो 2000 में लॉन्च हुआ, 13 तक चला। 2013 में इसका फेज टू लॉन्च किया गया ताकि 50,000 किलोमीटर जो सड़क बनाई जा चुकी है उसे अपग्रेड किया जा सके। रोड खराब हो गई है तो हम उसे रीबिल्ड करें। इसका फेज थ्री लॉन्च किया गया 2019 में। इसमें 1,25,000 किलोमीटर रोड कंसोलिडेट करने का प्लान बना मार्च 2025 तक।
Road connectivity project of left wing extremism affected areas, ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया था 2016 में। इसमें 44 यानी कि 44 left wing extremism affected district cover किए गए जो 9 राज्यों से हैं। वो 9 राज्य हैं आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सब्ज बुर्ज के बारे में है। सब्ज बुर्ज जो है उसे 4 सालों के प्रयास के बाद फाइनली कंजर्व कर लिया गया। टूट फूट गया था, खराब स्थिति में था। जो पुराना मटेरियल था या ट्रेडिशनल मटेरियल जो उससे मिलता जुलता हो, उसी का इस्तेमाल करके इसे फिर से बनाया गया। 16वीं शताब्दी का ये एक स्ट्रक्चर है, 1530 में इसे बनाया गया था। ये मॉन्यूमेंट मुगल एरा का है, इसकी स्टाइल से पता चलता है। मकबरा है, लेकिन इस मकबरे के नीचे बरी किसे किया गया है ये पता नहीं है, क्योंकि ऐसा कुछ इस मकबरे पे लिखा ही नहीं है। यद्यपि काफी सिग्निफिकेंट है क्योंकि जो इसकी सीलिंग है वो डबल डोम है। डबल डोम के बहुत कम स्ट्रक्चर्स हैं, जो हैं वो काफी इंपॉर्टेंट हैं। और इसका जो स्ट्रक्चर है उसे प्योर गोल्ड और लेपिस, जो कि एक ब्लू कलर का स्टोन होता है, उससे पेंट किया गया था। और कुछ ही ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं इस प्रकार के जो आज बचे हुए हैं, इसीलिए इन्हें कंजर्व करना जरूरी था। फ्लोर, फ्लोरल मोटिफ्स हमें मिल जाते हैं इसकी सीलिंग पे। ये बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे मुगल एरा के टेक्सटाइल या मिनिएचर पेंटिंग में देखने को मिलते हैं, तो पता चल जाता है आराम से कि ये मुगल एरा का ही एक स्ट्रक्चर है। हमारा next article bribery risk matrix 2021 के बारे में है। ये मैट्रिक्स अभी हाल ही में रिलीज किया गया। इसे रिलीज किया गया है ट्रेस के द्वारा। ट्रेस एक anti bribery standard setting organisation है, मतलब एक ऐसी संस्था जो बताती है कि किस देश में कितनी ज्यादा घूस ली जाती है या फिर करप्शन होता है। यहां पर मेनली जो फोकस में है वो है बिजनेस। जो बिजनेसमैन होते हैं उन्हें अलग अलग लेवल पे अपना काम करवाने के लिए, जो कि फॉर्मल वे में होना चाहिए, पैसे देने पड़ते हैं। जब भी वो गवर्नमेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स उनसे डिमांड करते हैं कि हम आपका ये पेपर तब फॉरवर्ड करेंगे जब आप हमें इतने पैसे देंगे। तो जो बिजनेस है वहां पर ब्राइबरी का क्या रिस्क है, एक सौ चौरानवे देशों में इसे इवेल्युएट किया गया। इसमें टेरिटरीज, ऑटोनॉमस और सेमी ऑटोनॉमस रीजन्स भी शामिल हैं। चार पैरामीटर्स इस्तेमाल किए गए। मतलब ये रिस्क तब क्या होता है जब कोई बिजनेस इंटरेक्ट करता है गवर्नमेंट के साथ। यहां पर सबसे ज्यादा ब्राइब के केसेस आते हैं। एंटी ब्राइबरी डिटरेंस, इस संबंध में क्या कानून बनाए गए हैं, ट्रांसपेरेंसी है कि नहीं नियम कानून में, और सिविल सोसाइटी इस चीज को कैसे देखती है। क्या मिला? नॉर्थ कोरिया, तुर्कमेनिस्तान, वेनेजुएला और इरिट्रिया, यहां पर सबसे ज्यादा ब्राइबरी का रिस्क रहता है। डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड और स्वीडन ये कम रिस्क वाले देश हैं या बहुत कम रिस्क वाले देश हैं। इंडिया की पोजीशन खराब हुई है। 2020 में हमारी पोजीशन 77 थी और अब घटकर हो गई है 82nd। हम 42वें पायदान पे चले गए हैं और ये हम 5 पायदान नीचे खिसक गए हैं। ठीक है, हमारा next article digital India land record modernisation programme के बारे में है। नाम से स्पष्ट है, जो लैंड रिकॉर्ड्स बहुत पहले आपने देखा होगा कागजों के पुराने पुराने पन्नों में लिख के रखे गए होते थे, हम उन्हें मॉडर्नाइज कर रहे हैं, मतलब उसका डेटा हम कंप्यूटर में फीड कर देंगे। इसी संबंध में एक वर्कशॉप आयोजित किया गया था, मामला इसीलिए न्यूज में आया। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, 2008 में लॉन्च की गई थी। ये प्रोग्राम पहले national land record modernisation programme के नाम से जाना जाता था, बाद में इसमें कुछ एडिशन करके इसे digital India land record modernisation programme कह दिया गया। मामला साफ है, लैंड रिकॉर्ड को मॉडर्नाइज करना है ताकि उसे आसानी से मैनेज किया जा सके। दो प्रोग्राम्स को या दो प्रोजेक्ट्स को एक साथ जोड़ दिया गया है, तब ये DILRMP बना है। पहला है कंप्यूटराइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड यानी कि CLR, वही जो बात कर रहे थे, लैंड रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज करिए। दूसरा strengthening of revenue administration and updating of land record, दोनों प्रोजेक्ट्स को मर्ज कर दिया गया। कंपोनेंट्स वही हैं, लैंड रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज करिए, जो सर्वे वगैरह है या रजिस्ट्रेशन का कंप्यूटराइजेशन किया जाए, ये सारे काम इसमें किए जाएंगे। रिविजन करते हैं। सिक्स बायो कंपाउंड, ये डेंगू को ट्रीट करने में सहायक होगा, गलत है, ये ऑटिज्म के लिए है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 2000 में लॉन्च किया गया, single all weather road connectivity गांवों को देता है, that's true. Bribery risk matrix 2021, इसे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने रिलीज किया है, बिल्कुल गलत है, अभी हमने देखा इसे रिलीज किया गया है ट्रेस के द्वारा। चौथा, digital India land record modernisation programme central sector scheme है, 2008 में आई, दैट्स ट्रू। सेशन की PDF मिलेगी ओनली आईएएस के TELEGRAM Channel पे, only IAS nothing else search करिए। 1,20,000 से ज़्यादा बच्चों का ज्वाइंट चैनल आपको दिख जाएगा, उसे ज्वाइन करिए, PDF को डाउनलोड करिए और रिविजन करिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो आज का सेशन हम यहीं पर समाप्त करेंगे। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।